गुड इवनिंग गाइस, कैसे हो सभी के सभी? I hope सभी हेल्दी हैं, कंसिस्टेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं। अब IBPS Clerk का डिटेल NOTIFICATION आ चुका है। नंबर ऑफ VACANCIES हैं जो लास्ट ईयर के कंपैरिजन इनिशियल जो है काफ़ी अच्छी देखने को मिली है। Seven thousand eight hundred plus vacancies हैं और ये एक बहुत ही अच्छा इंडिकेशन है। ऑल्दो कई स्टेट्स में नंबर ऑफ VACANCIES थोड़ी कम है, बट ओवरऑल अगर हम देखें तो लास्ट ईयर के कंपैरिजन ऑलमोस्ट सभी स्टेट्स में ज़्यादा वैकेंसी रिलीज़ की गई है। अब दो बैंक्स के लिए थोड़ा बच्चों को ज़्यादा इशू आ रहा है। एक तो है आपका पंजाब नेशनल बैंक, जिसके लिए आ, सभी स्टेट्स के लिए नॉट रिपोर्टेड लिखा है, और दूसरा आपका बैंक ऑफ बड़ौदा, और बैंक ऑफ बड़ौदा की जो नॉट रिपोर्टेड नहीं आ रहा, बैंक ऑफ बड़ौदा के लिए ज़ीरो आ रही है। और ये दोनों बड़े बैंक्स हैं, इनसे हम VACANCIES एक्सपेक्ट करते हैं। तो बैंक ऑफ बड़ौदा का तो यार मेरे को श्योर नहीं है, क्योंकि उनके मैनेजमेंट में ही बड़ा इशू चल रहा है रिगार्डिंग VACANCIES, आप खुद ही जानते हैं अभी करंटली क्या चल रहा है। आ, उसका तो मैं श्योर नहीं हूँ कि वो क्या VACANCIES ऐड करेंगे, करेंगे भी नहीं करेंगे, वो तो इंटरनल मैनेजमेंट ही जानता है कि क्या करना चाहते हैं वो लोग। बट पंजाब नेशनल बैंक के बारे में मैं श्योरिटी आपको दे सकता हूँ, अच्छी VACANCIES आपको पीएनबी से देखने को मिलेंगी। और अगर आप सोच रहे हैं कि सर पीएनबी के वाले स्टेट के लिए हम अप्लाई करें या ना करें, वो आप कर सकते हो, क्योंकि I am sure कि हमेशा पंजाब नेशनल बैंक अच्छी VACANCIES ऐड करता है। इनिशियली नॉट रिपोर्टेड बहुत बार रहता है, बट बाय द टाइम आपका रिक्रूटमेंट होता है, अलॉटमेंट होता है, तब तक VACANCIES ऐड कर दी जाती है पंजाब नेशनल बैंक के द्वारा। तो आप वो उसकी टेंशन बिल्कुल ना लें। और ये पॉजिटिव न्यूज़ ही है, इतनी अच्छी VACANCIES अगर आपकी आई है, ये आपकी फाइनल VACANCIES नहीं रहती है। आप सभी जानते हो, अगर पिछले सालों का भी आप ट्रेंड देखोगे ना तो इनिशियल से काफ़ी बढ़ जाती है नंबर ऑफ VACANCIES, तो उसकी टेंशन मत लो। आ, अच्छी खबर है, अच्छा मौका है, अपॉर्चुनिटी अच्छी है हम सभी के पास कि अपने स्टेट से अप्लाई करें, अपने स्टेट से अप्लाई करके रिक्रूटमेंट हासिल करें। अब आप में से बहुत सारे लोग हैं जो सोच रहे हैं कि कौन से स्टेट से भरें। कुछ लोगों के डाउट्स हैं कि सर कास्ट सर्टिफिकेट का श्योर नहीं है क्योंकि 2022-23 से रखा है, तो कौन से फाइनेंशियल ईयर का होना चाहिए, ओबीसी के रिगार्डिंग डाउट, और भी इस तरह की छोटी मोटी जो डाउट्स हैं ना, तो वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आने वाले दिनों में मैं ज़रूर टैकल करूँगा, ज़रूर कवर करने की कोशिश करूँगा। कल आपको कास्ट सर्टिफिकेट के रिलेटेड एक रहेगा, देन आपके कौन से स्टेट से अप्लाई करना चाहिए, बाहर के स्टेट से अप्लाई करने के प्रॉज एंड कॉन्स सारे हम डिस्कस करेंगे। अभी के लिए ये not reported Punjab national bank का नॉट रिपोर्टेड और बैंक ऑफ बड़ौदा ज़ीरो का प्लस की VACANCIES अच्छी आई हैं, ये एक अच्छा NOTIFICATION रिलीज़ किया गया है आप लोगों के लिए, तो इसे बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, ठीक है। और थोड़ा सा वेट कर लो, थोड़ा सा वेट कर लोगे तो आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। S B I P O pre के लिए जैसे आ, कोई मेजर डाउट और बच्चों के था नहीं, मेनली कास्ट सर्टिफिकेट का था, वो मैंने क्लियर कर दिया। अब क्लर्क लेवल जो एग्जाम्स रहते हैं उनमें डाउट थोड़ा ज़्यादा रहता है क्योंकि स्टेट लेवल पे हमें अप्लाई करना रहता है, तो वो भी दो तीन वीडियोज़ के थ्रू मैं कवर कर लूँगा, ठीक है। और प्लीज़ यार कल सभी के सभी क्लास में आ जाना। आ, आज काफ़ी कम बच्चे थे, पाँच बजे वाली क्लास में भी और आठ बजे वाली क्लास में। कल मुझे सभी के सभी दिखाई देने चाहिए। और काफ़ी लोग ये पूछ रहे थे सर IBPS clerk का आप कब स्टार्ट करोगे? यार अभी के लिए IBPS clerk का मैं नहीं कर सकता क्योंकि एस बी I P और N I C L in hand है, R R B clerk mains का भी एग्जाम है, ये सारी चीज़ें एक बार हो जाएगी then IBPS clerk का मैं स्टार्ट करूँगा। पर तब तक आप लोगों के पास ऑलरेडी प्लेलिस्ट अवेलेबल है चैनल पे, अगर आप जाओगे एस बी आई क्लर्क से रिलेटेड जितनी भी प्लेलिस्ट होगी ना उनको कंप्लीट करो। Then आपकी एक I B P S S B I clerk common pre 2021 की एक बहुत बड़ी प्लेलिस्ट है, वो आप कवर करो। स्पीड बूस्टर सेशंस है, वहाँ से कंप्लीट करो। मोर देन सफिशिएंट कंटेंट है यार, उसको कवर करते रहो साथ साथ। और S B I P O के लिए भी तो तैयारी कर ही रहे हो, तो S B I P O pre के लिए कोर्स चल रहा है और IBPS clerk तो दिसंबर में है, तब तक हम अच्छे से सारी चीज़ें करेंगे। अब नए बच्चे जो हैं जो बेसिक से कवर करना चाहते हैं उनको मेरा सजेशन रहेगा टॉपिक वाइज रीजनिंग वाली प्लेलिस्ट कंप्लीट करो, और टॉपिक वाइज ये अभी S B I P O pre की भी मैं प्रैक्टिस करवा रहा हूँ, वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हो इन पैरेलल। ठीक है जी, चलो now that's all for today session. और जाने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, IBPS clerk के लिए जितने भी बच्चे फ्री मॉक देना चाहते हैं, ओलिव बोर्ड का एक छोटा सा सजेशन है। ओलिव बोर्ड आप सभी को पता है बहुत ही रेप्यूटेड टेस्ट सीरीज़ है, काफ़ी अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स वहाँ से एग्जाम देते आए हैं और काफ़ी अच्छे स्टूडेंट्स वहाँ से क्लियर भी करते आए हैं। तो एक बहुत ही अच्छा रिलेवेंट आप लोगों के लिए टेस्ट रहेगा। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। जितने भी मेरे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं सभी जो सभी को जाके वहाँ पर एनरोल करके टेस्ट देना है। फ्री ऑफ कॉस्ट है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन है, रजिस्टर कीजिए और टेस्ट दीजिए। ठीक है, सभी बच्चों से छोटी सी रिक्वेस्ट है यार, सभी के सभी रजिस्टर करके एनरोल करके और ज़रूर टेस्ट देंगे, और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन, नॉर्मल आपकी ईमेल आईडी वगैरह ये चीज़ ही पूछी जाएगी और आप टेस्ट दे सकते हैं। ठीक है, तो शुरुआत आप IBPS clerk की प्रिपरेशन की ऐसे ही कीजिएगा। कल टाइम मिले या आज टाइम मिले, जब भी मिले जाके दीजिएगा। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, डिसअपॉइंट नहीं होंगे, बहुत ही रिलेवेंट सा कंटेंट रहता है हमेशा इन लोगों का। ठीक है, चलो now that's all for today session, take care.